तो काफी सारे ट्रेडर्स ये सिग्नल के बाद यहाँ बाय करके पोजीशन बनाना शुरू कर दिए, बट उसका नेक्स्ट डे से ही प्राइस बहुत ही स्पीड से नीचे भाग के एक स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड में चलने लग गया। जब बाय सिग्नल जनरेट हुआ उसी वक्त आइडेंटिफाई कर लेते कि ये एक ट्रैप है, खासकर अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड के बारे में, क्योंकि ये दोनों ट्रेंड के दौरान ही आपको इस तरह का ट्रैप देखने को मिलेगा। तो ऐसा प्रॉब्लम से बचने के लिए ये ट्रेडर्स इसी एरिया पर प्राइस एक्शन बना के एक स्ट्रॉन्ग बाय सिग्नल जनरेट कर देता है। चांस बहुत ज्यादा है कि इस सिग्नल को देख के कोई और बड़े ट्रेडर्स यहाँ बाय करना शुरू कर दे, और अगर ऐसा होता है तो जो बड़े ट्रेडर्स ये ट्रैप क्रिएट कर रहे हैं उनके लिए भी यहाँ से प्राइस को नीचे गिराना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो, यानी सेल साइड के लिए पोजीशन बना सकते हो इस टाइप में। तो उसके बाद आप देखोगे प्राइस में क्या हुआ, मतलब इस जगह पे कोई फाइट एरिया है तो यहाँ तक आपको टारगेट रखना है। टारगेट को हिट करते ही आपको निकल जाना है, ऐसा कोई रूल्स नहीं है। अगर टारगेट को हिट करने के बाद बायर का कंट्रोल आपको दिखाई दे रहा है तो आप उसमें बने रह सकते हो, लेकिन जो आपका एसएल यहाँ पे रखे हुए हो उसको आपको ट्रेल करते हुए जाना होगा। 9th जनवरी 2023 Reliance share one day time frame chart के ऊपर एक बहुत ही अच्छा बाई सिग्नल जनरेट करता है। यहाँ के प्राइस एक्शन से लग रहा था पिछले कुछ टाइम से जो डाउन मूव चल रहा था, अभी इस बाई सिग्नल के बाद वो डाउन मूव रिवर्स होके प्राइस ऊपर जाना शुरू करेगा। तो काफी सारे ट्रेडर्स ये सिग्नल के बाद यहाँ बाय करके पोजीशन बनाना शुरू कर दिए, बट उसका नेक्स्ट डे से ही प्राइस बहुत ही स्पीड से नीचे भाग के एक स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड में चलने लग गया। तो अभी बाई सिग्नल के बाद प्राइस जब ऊपर ना जाके नीचे आ गया, इस सिचुएशन को देखते हुए हम इजीली कह सकते हैं कि ये जो बाई सिग्नल जनरेट हुआ था ये बायर्स को ट्रैप करने के लिए बनाया गया था। लेकिन जो ट्रेडर्स प्राइस एक्शन और प्राइस ट्रेंड को अच्छे से समझते हैं वो ट्रेडर्स जब बाई सिग्नल जनरेट हुआ उसी वक्त आइडेंटिफाई कर लेते कि ये एक ट्रैप है, तो वो कभी यहाँ बाय नहीं करते। और उसके बाद जब प्राइस नीचे आना शुरू किया तब वो कंफर्म हो जाते हैं ये बाई सिग्नल ट्रैप ही था, तब वो यहाँ शॉर्ट सेल का पोजीशन बना के डाउन साइड से प्रॉफिट कर लेते। अगर आप बिगिनर लेवल पे हो और आप भी जानना चाहते हैं इस तरह का ट्रैप को आइडेंटिफाई कैसे किया जाए विथ प्रॉपर साइकोलॉजी के साथ, तो वीडियो में बने रहिए, लास्ट तक आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा।
इस तरह का ट्रैप को आइडेंटिफाई करने के लिए मार्केट ट्रेंड के बारे में पहले आपको जानना होगा, खासकर अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड के बारे में, क्योंकि ये दोनों ट्रेंड के दौरान ही आपको इस तरह का ट्रैप देखने को मिलेगा। डाउन ट्रेंड में प्राइस लोअर हाई और लोअर लो बनाते हुए मूव करते हैं और जितने बार ये पुल बैक करने के बाद लोअर लो को ब्रेक करते हैं उसी टाइम एक नया लोअर हाई क्रिएट हो जाता है और ये डाउन ट्रेंड कंटिन्यूएशन में ही रहते हैं। लेकिन जिस टाइम ये लोअर हाई को ब्रेक कर देता है उस टाइम ट्रेंड रिवर्स का इंडिकेशन हमें मिलता है। मतलब अभी तक प्राइस सेलर के कंट्रोल में ज़्यादा था और ये डाउन ट्रेंड को कंटिन्यू कर रहा था। फिलहाल इस ट्रेंड को ब्रेक किया, मतलब बायर सेलर से ज़्यादा कंट्रोल में आ रहा है और हो सकता है यहाँ से बायर्स ही प्राइस को कंट्रोल करके अप ट्रेंड में जाने लग जाए। तो अगर कोई शेयर प्राइस इस तरह डाउन ट्रेंड को कंटिन्यू करते हुए जा रहा है और अभी कोई बड़े ट्रेडर्स यानी जो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ट्रेड करते हैं उनके एनालिसिस के अकॉर्डिंग अगर उनको लग रहा है कि प्राइस यहाँ से मतलब अभी जहाँ पर ट्रेड कर रहा है, मान लेते हैं ये पॉइंट ए है, यहाँ से पॉइंट बी तक नीचे जाएगा, तो ये लोग अभी यहाँ शॉर्ट सेल का पोजीशन बनाने के लिए सेल ऑर्डर डालेगा। बट प्रॉब्लम ये है कि ये ज़्यादा क्वांटिटी में पोजीशन उठाएगा, इसीलिए यह ज़्यादा सेल ऑर्डर लाएगा और इतना ज़्यादा सेल ऑर्डर को एग्जीक्यूट होने के लिए यहाँ बाय ऑर्डर भी होना चाहिए। और क्योंकि अभी प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग प्राइस बहुत ही सुंदर एक डाउन ट्रेंड में जा रहे हैं, तो इस एरिया में ज़्यादा बाय ऑर्डर आएगा भी नहीं। तो ये बड़े ट्रेडर्स के सेल ऑर्डर जैसे ही इस एरिया में आना शुरू होगा, सप्लाई इंक्रीज हो जाने के कारण प्राइस बहुत ही स्पीड से पॉइंट ए से पॉइंट बी तक पहुंच जाएगा और इन्हें ये एरिया पर क्वांटिटी उठाने का मौका नहीं मिलेगा। तो ऐसा प्रॉब्लम से बचने के लिए ये ट्रेडर्स इसी एरिया पर प्राइस एक्शन बना के एक स्ट्रॉन्ग बाई सिग्नल जनरेट कर देता है और इस बाई सिग्नल को देख के काफी सारे ट्रेडर्स प्राइस यहाँ से ऊपर जाएगा सोच के बाय ऑर्डर डालने लग जाते हैं। तो इस वक्त यहाँ ज्यादा क्वांटिटी में बाय ऑर्डर आ रहा होता है और अभी बड़े ट्रेडर्स को अपने हाई क्वांटिटी सेल ऑर्डर्स को यहाँ एग्जीक्यूट करने का मौका मिल जाता है। और आप देखोगे ऐसा बाई सिग्नल जनरेट होने के बाद प्राइस ऊपर जा ही नहीं पाता है, बल्कि स्पीड से नीचे गिर जाते हैं, क्योंकि इस टाइम ये एरिया में बड़े ट्रेडर्स से बहुत ज़्यादा सप्लाई आ रहा होता है और ये बड़े ट्रेडर्स जो बाई सिग्नल जनरेट करते हैं उसमें वो हमेशा ट्राई करते हैं कि मार्केट का मेन ट्रेंड को ब्रेक करने से पहले ही बनाया जाए ये सिग्नल। अगर ये लोअर लो को ब्रेक करके सिग्नल जनरेट करेगा तो यहाँ ट्रेंड चेंज का इंडिकेशन आ जाएगा और ऐसा सिनेरियो में चांस बहुत ज़्यादा है कि इस सिग्नल को देख के कोई और बड़े ट्रेडर्स यहाँ बाय करना शुरू कर दे। और अगर ऐसा होता है तो जो बड़े ट्रेडर्स ये ट्रैप क्रिएट कर रहे हैं उनके लिए भी यहाँ से प्राइस को नीचे गिराना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि उस टाइम उनका सप्लाई को एब्जॉर्ब करने के लिए सफिशिएंट क्वांटिटी में डिमांड यहाँ बरकरार रहेगा। तो वो हमेशा इसके नीचे ही बाय सिग्नल को जनरेट करने की कोशिश करते हैं। ऐसा करने में वो आसानी से इस एरिया से प्राइस को नीचे ले जा पाते हैं। अभी हम चार्ट के ऊपर जाके देखते हैं कैसे हम इस कंसेप्ट को ट्रेड कर सकते हैं।
तो आपके सामने अभी रिलायंस का one day time frame chart open है। तो इसमें आप देखोगे प्राइस बहुत ही अच्छा एक डाउन ट्रेंड में इस तरह का ये जा रहा है। यहाँ पे ये लोअर हाई बनाया, यहाँ पे ये लोअर लो बना रहा है, लेकिन ये जो है ये लोअर हाई हम अभी तक नहीं कह सकते, क्योंकि जब तक ना इसको ये ब्रेक कर रहा है आके तब तक ये लोअर हाई क्रिएट नहीं होगा। तो अभी तक इसको ये ब्रेक नहीं किया तो ये लोअर हाई नहीं है। तो आगे जाके क्या होता है आप देखिएगा, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बन जाता है, मतलब ये लोअर हाई बना ही नहीं उसके पहले ही इसको ये फिर से ब्रेक कर रहा है। तो आपका जो प्रीवियस लोअर हाई होगा वो इस एरिया पे होगा। तो आप देखोगे ये डाउन ट्रेंड में इस तरह जा रहा था, फिर यहाँ पे ब्रेक करे भी नहीं, इस जगह पे प्राइस एक्शन बना के आपको बाय सिग्नल जनरेट कर दिया है। तो अभी हम इस कंसेप्ट को जान चुके हैं कि ये जो लोअर हाई यहाँ पे बना हुआ है इसको अगर ब्रेक किए बिना ये बाय सिग्नल जनरेट कर रहा है तो आपको यहाँ पे तुरंत बाय नहीं करना है, क्योंकि ये जो बाय सिग्नल है ये ट्रैप हो सकता है। तो जब ये बाय सिग्नल जनरेट हुआ तो आपको यहाँ पे बाय नहीं करना चाहिए था, आपको प्राइस एक्शन को देखना है। लेकिन आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि यहाँ पे जो बाय सिग्नल जनरेट हुआ है क्या उसके बाद प्राइस यहाँ से ऊपर नहीं जा सकता है, ये ट्रैप ही होगा? तो देखिए ऐसा नहीं है। अगर इसके बाद प्राइस यहाँ पे थोड़ा टाइम बिता दे फिर कोई बाय सिग्नल जनरेट कर रहा है तो वहां पे आप बाय कर सकते हो, क्योंकि उस सिनेरियो में यहाँ पे अगर ये ट्रैप क्रिएट किया भी होगा तो वो फेल हो गया, क्योंकि यहाँ पे फाइट हुआ, बायर और सेलर के बीच में फाइट हुआ और उस फाइट में सेलर हार गया, उसके बाद जाके बाय सिग्नल जनरेट हुआ, तो चांस बहुत ज्यादा रहता है कि ये फिर से ऊपर चला जाएगा। तो इसीलिए आपको फर्स्ट चांस में ही कोई बाय डिसीजन नहीं लेना है, आपको वेट करना है। और यहाँ पे आपको सेल डिसीजन भी नहीं लेना है। आपको लग रहा है कि ये ट्रैप हो सकता है, लेकिन वो आपको प्राइस एक्शन से कंफर्मेशन मिलना चाहिए कि ये ट्रैप ही है, तब जाकर आप डाउन साइड के लिए कोई पोजीशन बनाओगे। तो इसमें आपको क्या करना है और प्राइस एक्शन को देखना है। तो उसके बाद आप देखोगे एक बेयरिश कैंडल यहाँ पे बन गया है, लेकिन ये जो बेयरिश कैंडल है वो उतना स्ट्रांग नहीं है कि आप यहाँ पे सेल कर दे। आपका जो अनुमान था कि ये एक ट्रैप हो सकता है वो कुछ कुछ यहाँ पे सही होते हुए आपको दिखाई दे रहा है जब ये कैंडल बन गया, लेकिन इसका कंफर्मेशन अभी तक आपको नहीं आया कि ये यहाँ से नीचे जाने का चांस ज़्यादा है। तो उसके लिए आपको और प्राइस एक्शन को देखना होगा। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो ये जो कैंडल है ये बाई साइड का जो कैंडल बनाया था, मतलब जिस कैंडल में बाई सिग्नल जनरेट हुआ था उसका लो के नीचे आके क्लोज हो गया। तो यहाँ पे आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि ये एक डाउन ट्रेंड में जा रहा था और यहाँ पे एक ट्रैप क्रिएट किया गया और उस ट्रैप में जो सेलर है वो सफल होते हुए आपको दिखाई दे रहा है, क्योंकि वो प्राइस को अपने कंट्रोल में करके सीधा लेके आ रहा है और जिस कैंडल में बाई सिग्नल जनरेट किया था उसका लो के नीचे आके क्लोज कर गया। तो यहाँ से चांस बहुत ज़्यादा है कि प्राइस नीचे चला जाएगा। तो यहाँ पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो, यानी सेल साइड के लिए पोजीशन बना सकते हो इस टाइप में। तो उसके बाद आप देखोगे प्राइस में क्या हुआ।
तो उसके बाद आप देखोगे प्राइस बहुत ही स्पीड से नीचे गिर गया। तो यहाँ पे अगर आप शॉर्ट सेल करते तो आपको प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग आपका स्टॉप लॉस रखना होगा। तो इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में आप देखोगे यहाँ पे एक स्विंग बनाया, तो ये स्विंग का हाई यहाँ पे था, तो वहां से आप एक ट्रेंड लाइन खींचोगे तो ये प्राइस पॉइंट आ रहा है, तो आपका सेल पॉइंट यहाँ पे हो गया, आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे हो गया। और टारगेट के लिए भी आपको प्राइस एक्शन को देखना होगा, प्रीवियस प्राइस एक्शन को आपको देखना होगा और उसके अकॉर्डिंग आपको टारगेट फिक्स करना होगा। और जैसे जैसे आपके डायरेक्शन में प्राइस चलना शुरू करेगा तो आपका जो एसएल है इसको भी आपको ट्रेल करते हुए जाना। किस तरह से टारगेट फिक्स करना होता है, किस तरह एसएल को ट्रेल करना होता है, अभी मैं इस वीडियो में आपको नहीं सिखाऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और इसके ऊपर हम बहुत सारे वीडियो बना भी चुके हैं, अगर आप नहीं देखे हो तो चैनल में जाके सर्च कीजिए, आपको मिल जाएगा। और ये जो प्राइस एक्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ ये अलग-अलग सेटअप में अलग-अलग टाइप का आपको मिलेगा। आपको प्राइस एक्शन पढ़ना आना चाहिए, लेकिन जो कंसेप्ट है वो हमेशा सभी जगह सेम रहेगा। और अप ट्रेंड के अंदर भी आपको इस तरह का ट्रैप को देखने को मिल जाएगा। वहाँ आपको ये जानकारी होना चाहिए कि अप ट्रेंड के दौरान प्राइस हायर हाई और हायर लो बनाते हुए ऊपर जाते हैं, और जब तक प्राइस थ्रोबैक करते टाइम पहले का हायर लो को ब्रेक किए बिना ही ऊपर जाके हायर हाई को ब्रेक कर रहा है, तब तक ये प्राइस स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में ही है। लेकिन अगर ये हायर लो को ब्रेक कर रहा है तो ये अप ट्रेंड रिवर्स हो सकता है, इसका इंडिकेशन मिलता है। तो चलिए इसको भी प्रैक्टिकल चार्ट के ऊपर हम समझते हैं। तो आपके सामने अभी एच सी एल टेक्नोलॉजी का one day time frame chart open है। तो इसमें आप देखोगे प्राइस एक बहुत ही अच्छा अप ट्रेंड में जा रहा है। इस जगह पे आप देखोगे जो हाई है वो हायर हाई, यहाँ पे हायर हाई बनते हुए जा रहा है, और जो लो है वो हायर लो बनते हुए जा रहा है। तो यहाँ पे जो लेटेस्ट हायर लो है वो है इस जगह पे, और अभी आप देखोगे प्राइस ये नीचे आ रहा है। तो जब तक ना इसको ये ब्रेक कर रहा है तब तक ये अप ट्रेंड में ही है। और इस जगह पे लेटेस्ट प्राइस आप देखोगे, प्राइस जब ये नीचे आ रहा था तो कुछ फाइट यहाँ पे हुआ, मतलब बायर इस एरिया को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था। लेकिन लेटेस्ट कैंडल आप देखोगे एक स्ट्रॉन्ग सेल सिग्नल यहाँ पे जनरेट करके आपको दे रहा है। लेकिन क्योंकि हम इन कंसेप्ट को जानते हैं कि जब तक ना इस लो को ये ब्रेक करके क्लोज कर रहा है तब तक हम ये स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में ही है इसको मानेंगे। तो इसको देखते हुए हम यहाँ पे सेल नहीं करेंगे और प्राइस एक्शन को देखेंगे। अगर इस जगह पे और थोड़ा टाइम बिताने के बाद कोई सेल सिग्नल जनरेट करता है तो एक जेन्युइन सेल सिग्नल होगा। लेकिन ये जो अभी सेल सिग्नल आपके सामने जनरेट हुआ है ये ट्रैप हो सकता है। मतलब जो बड़े ट्रेडर है अगर उनको लग रहा है कि प्राइस यहाँ से और ऊपर जाएगा तो वो इस जगह पे लिक्विडिटी को ग्रैब करने के लिए ये सिग्नल को जनरेट कर सकता है। इसका कंफर्मेशन अभी तक आपके पास नहीं है। अगर यहाँ से प्राइस ऊपर जाना शुरू करता है विथ हाई कंट्रोल के साथ, तब आपके पास कंफर्मेशन आएगा कि ये एक ट्रैप था। तो आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वेट करना है, ना बाई साइड ट्रेड करना है ना सेल साइड ट्रेड करना है। तो हम आगे देखते हैं कि प्राइस एक्शन में क्या हुआ था। और ये जो लेटेस्ट कैंडल है इसका डेट है नाइन्थ जून 2023।
तो उसका नेक्स्ट कैंडल ही आप देखोगे थोड़ा गैप अप ओपन होता है और एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बना के जिस कैंडल ने सेल साइड सिग्नल दिया था उसका हाई के ऊपर क्लोज कर गया। तो अभी आप प्राइस एक्शन को देखिए, ये एक अप ट्रेंड में इस तरह का जा रहा था और एक यहाँ पे ट्रैप क्रिएट करने के बाद स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बनाया था। तो आपके पास ये क्लियर हो रहा है कि ये जो ट्रैप क्रिएट किया गया था उस ट्रैप क्रिएट करने वाला जो ट्रेडर है वो उसमें सफल हो रहा है और यहाँ से चांस है कि प्राइस और ऊपर जाएगा, तो यहाँ पे आप बाय कर सकते हो। तो अगर आप इस जगह पे बाय कर रहे हो तो आपका जो एसएल होगा वो भी प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग रखना होगा। तो आप देखिएगा जब ये हाई बनाया था तो इस जगह पे एक रेजिस्टेंस आया था, प्राइस थोड़ा नीचे गया था, और जब इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके फिर नीचे आ रहा था तो इस जगह पे आप देखोगे बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल रहा था। मतलब पहले ये रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, अभी फिलहाल ये सपोर्ट की तरह यहाँ पे काम करते हुए आपको दिखाई दे रहा था और उसी सपोर्ट को ये ब्रेक करके सेल सिग्नल जनरेट किया था, जो अभी आपके सामने क्लियर हो रहा है कि ये एक ट्रैप था। तो जैसे प्राइस इस ट्रैप एरिया के ऊपर आ गया है तो फिर से अगर प्राइस नीचे आने की कोशिश करेगा तो यहाँ पे ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट फेस करेगा, तो इसके थोड़ा नीचे आप अपना एसएल को रखोगे। और टारगेट के लिए आपको फिर प्राइस एक्शन को देखना होगा, मतलब जैसे जैसे प्राइस एक्शन बनते हुए जाएगा उसके अकॉर्डिंग आपको टारगेट फिक्स करना होगा और प्रीवियस प्राइस एक्शन को देखना होगा कहाँ पे फाइट एरिया है। अगर उस जगह पे कोई फाइट एरिया है, मतलब इस जगह पे कोई फाइट एरिया है तो यहाँ तक आपको टारगेट रखना है। टारगेट को हिट करते ही आपको निकल जाना है, ऐसा कोई रूल्स नहीं है। अगर टारगेट को हिट करने के बाद बायर का कंट्रोल आपको दिखाई दे रहा है तो आप उसमें बने रह सकते हो, लेकिन जो आपका एसएल यहाँ पे रखे हुए हो उसको आपको ट्रेल करते हुए जाना होगा। तो आगे प्राइस एक्शन में क्या हुआ था हम इसमें देख लेते हैं। तो आप देखोगे आगे प्राइस धीरे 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 ऊपर ही जा रहा था। तो अगर आपने इसमें बाय किए होते तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट भी यहाँ पे मिल चुका होता। तो इसी तरह इस कंसेप्ट को आप यूज़ कीजिए। और मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, मैं आपको one day time frame chart के ऊपर दिखाया, ये बहुत सारे टाइम फ्रेम में काम करता है। जैसे जैसे अगर आप इंट्राडे के अंदर इसको यूज़ करना चाहते हो तो आप 5 मिनट या 15 मिनट चार्ट के ऊपर इसको यूज़ कर सकते हो, या फिर अगर आप और थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करना चाहते हो तो one week candle time frame के अंदर भी इसको यूज़ कर सकते हो। तो जो कंसेप्ट मैंने आपको समझाया, इस कंसेप्ट को आप चार्ट ओपन कीजिए, उसमें ढूंढने की कोशिश कीजिए और पर्टिकुलर उस एरिया में किस तरह का प्राइस एक्शन हुआ था उसके अकॉर्डिंग आप कहाँ पे एसएल रख सकते थे, कहाँ पे आपका टारगेट रख सकते थे, उसको प्रैक्टिस कीजिए। फिर इसको आप अपना प्रैक्टिकल ट्रेडिंग में यूज कीजिए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करना और इसी तरह वीडियो और पाने के लिए इस चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कोई कंसेप्ट के साथ।